तो चलिए फ्रेंड्स आज का टॉपिक बहुत ही डिमांडिंग है इसके पारे में भी बहुत लोगों ने कमेंट किया था कि नंबर सिस्टम क्या होता है नंबर सिस्टम पे एक वीडियो बनाने के लिए तो मैं आपको इस टॉपिक में क्या क्या बताऊंगी आज पहले बतार किया है क्यों योच से प्रकार होते है इसके कौन कौन से वीडियो डेकि अब से पहले तो नंबर सिस्टम क्यों यूज की आता है वो बताथी हों आपको यह कंप्यूटर हो हथा है वो user की भासा को नहीं समझता है और ना ही user computer की भासा को समझता है इसलिए कुछ number system है जो computer में प्रयोग की जाते हैं जब भी हम कोई character या word computer में लिखते हैं तो वह उसे number में बदल देता है क्योंकि computer केवल numbers को ही समझता है तो आप कोई समझ में आगया ये computer हमारी भासा को नहीं समझता है ना ही हम computer की भासा को समझते हैं तो हम कुछ भी अगर लिखते हैं तो वो एक number में convert हो जाता है number system के according तो कौन सा कैसे convert होता है क्या होता है वो आपको हम बताते हैं number system में अब से पहले तो कौन-कौन से number system होते हैं types of number system बताती हों है चार प्रकार के होते हैं binary, octal, decimal, hexadecimal फिर से देख लिए handing trucks पहले हम आते हैं binary number system पर देखे बाइनरी number system क्या होता है digital computer अपना सारा data binary number में ही प्रधासित करते हैं जो computer होते हैं वो अपना data binary में प्रदस्यत करते हैं वह में binary में ही data जाना जाता है binary number system में केवल दो number होते हैं 0 और 1 इन ही का प्रयोक के जाता है इसलिए इसका आधार इसको English से बोलते हैं base और redix कोई भी चीज़ बोल सकते हैं इसलिए binary number system का जो base होता है या फिर आधार होता है वो दो होता है क्योंकि इसमे केवल दो ही number पाया जाते हैं कौन-कौन से 0 और 1 इसका example मैंने आपको दिया है कोई एक number है binary number system के according 1010 ये कैसे है क्या है ये समझने की जोरुत नहीं है अब मैं आप पुतारी हूँ कि ये वास एक number है binary में आगे आपको खुद समझ में आजागा कि कैसे ये binary है क्या इसकी actual मे number system में ये आपको समय में आ जाएगा अब देखिए दूसरा आता है दूसरा है और नमबर सिस्टम में केवल आठ अंक होते हैं जैसे binary में दो होते हैं सबस्क्राइब के-विEPर क keeping the option and call MAT 55 इसका सब्सक्राइब होता है क्योंच rotorargent होता है फिल सब्सक्राइब सब्सक्राइब नाफड़ में तो सब्सक्रामार आप्सक्राइब होता है नाफड़ में ? एक ब्रेयर सिब्सक्राइब सफिक्स में जो भी बेस होगा तो इस कॉक्टल का बेस एट होता है चलिए थार्ड बे आते हैं थार्ड नंबर सिस्टम क्या है decimal number system decimal number system जिसमें किसी भी संख्या को प्रदर्शित करने के लिए 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इन अंकों का प्रियोग की जाता है ठिशल रही हूं आपको नंबर सिस्टम ही होता है आप यूस करते हैं अपने नर्म लाइफ में किसी भी चिज़ को बदने के लिए बात करने के लिए पढ़ने के लिए तो वो decimal number system ही होता है फर एक्जामपल 162 बेस इसका 10 है ठीक है यह हो गया 3rd और आपका आवाता है 4th 4th क्या है hexadecimal number system hexadecimal number system में 10 अंख होते हैं और 6 letter होते हैं यह बात ध्यान रखने हैं आपको कि इसमें 10 अंख होते हैं और 6 letter होते हैं जो कौन-कौन से होते हैं 0,1,2,3,4,5,6,7,8,9 0 से लेकर 9 तक यह 10 अंख हो गया और A,B,C,D,D,E,F A,B,C,D,E,F यह 6 letter होते हैं hexadecimal number system में 10 को हम जैसे देखिए 0 से 9 तक तो आगया हो में 10, 9 के बाद 10 आता है 10 जो होता है उसको कैसे दिखाते हैं hexadecimal में 10 को A के द्वारा लिखा जाता है यह जो A आपको दिख रहा है न 9 के बाद तो 9 के बाद तो 10 आना चाहिए तो इसको हम A से लिखते हैं फिर 11 को हम B से लिखेंगे 12 को हम C से लिखते हैं 13 को D से 14 को E से और 15 को F से 0 से लिखे 15 तक काउंटिंग होती है इस बात को आप अच्छे से समझ लीजेगा क्योंकि इस बात को समझ लेंगे तभी आपको hexadecimal number system 7 में आएगा इस number system में कुल 16 number होते हैं और वो alpha numeric value होती है alpha numeric क्यों बोलते हैं क्योंकि उसमें numeric भी है और letter भी है इसलिए इसका base 16 होता है होता है और किसका कोई example का number है अब हमें आपको होता हूंगी कैसे आप एक से दूसरे में convert करोगे तो आपको खुछ समझ मैं जागा कि कौन सा कैसे होता है देखिए पहला जो basic है वो है आपका binary to decimal कोई भी binary number आपको दिख रहा है 10101 या 10101 एक्चुल में decimal जो हम यूज करते हैं उस ऐसी value इसकी होती है कैसे convert करते है binary अंको को decimal में बदलने के लिए सबसे पहले binary अंको को दाएं से बाएं लिखा जाता है उसके बाद उसके अंको के मान को इस्थानी ये मान से गुड़ा करके उन्हें जोड़ दिया जाता है ये बात आपको जितनी language में समझ में आ रही है उससे जादा आपको समझ में आएगी जब ये actual में करके बताऊंगी देखिए ये number है 10101 ये binary का है दो बेस है इसकी इसको हमें decimal में बदलना है तो कैसे निकालेंगे देखिए पहले हमने ये संख्या लिख दी 10101 जैसे है as it is अब हमें इस्थानी इमान आपने सुना होगा या फिर English में प्लेस वैल्यू तो अगर हम दाएं से बाया जाए राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या है 22 से डेसिमल ने बदल रहे है तो हम 2 की पावर में सारे लिखेंगे अब इसकी प्लेस वैल्यू क्या थी? 4 थी 2 की पावर 4 2 की पावर 3 2 की पावर 1 2 की पावर 0 सबकी हमने बस प्लेस वैल्यू लिख दी एक बार हमने संख्या लिख दी उसके नीचे हमने place value लिए दी, अब हम क्या करेंगे, जो भी sign क्या है, जो भी number है, उसको उसकी place value से multiply करेंगे, गुड़ा करेंगे, और सब को add कर देंगे, तो जब हम निकालते हैं, तो देखिए, 1 into 2 की power 4, 0 into 2 की power 3, 1 into 2 की power 2, ठीक है, 0 into 2 की power 1, और 1 into 2 की power 0, इन सब को अलग हमने जोड दिया, ठीक है, तो सब की हमने value निकाले, ठीक होता है, यह 8 होगा, बट यहां पर 0 से multiply कर देंगे, तो 0 हो जाएगा, तो जो 1 वाले हैं, वही आएंगे, तो सब को add कर दिया, आ गया 21, तो 21 यह decimal में आ गया, आपको पता चला कि 21 का binary क्या होता है, 10101, इस चीज को आप एक बार अच्छे से देख लीजेगा, मैंने आपको एक बार बताया है, आप इस चीज को दोबारा सुन लीजेगा, दोबारा करके देख लीजेगा, तो आपको समझ में अच्छे से आ जाए हो, कि एक बार में इतना आसान नहीं होता है, समझ में आना, तो आपको और system को octal number system में बदलने के लिए दी गई binary संख्या को दाई होट से 33 के जोड़ों में बाड़ दी जाता है और यदि आखरी जोड़ों में तीन नमबर नहीं होते हैं तो हम उसमें swan ही सूने लगा कर 3 का जोड़ा पूरा कर लेते हैं कैसे होता है पहले आप यह देखिए आपको दिया गया है कि बाइनरी से ऑक्टल में बदलना है यह इतनी बड़ी संख्या दी गई है 010 100 00 तो हम क्या करेंगे इसको दाएं से बाएं दाएं से बाएं राइट से लेफ्ट 3-3 के पेर में बना लेंगे 3-3 के चोड़े में 010 एक पेर हो गया sorry फिर दूसरा हो गया 100 फिर तीसरा हो गया यह अगर बाइचांस ही जो लास्ट वाला पेर था उसमें कीवल दो ही नंबर बच रहे थे तो अब उसमें अलग से 0 लगा दीजे एक उसको तीन का पेर बनाने में अगर दो कम पढ़ना है दो जिरो लगा लगा पाइन का पर बना यहां कैसे ना कैसे सबकिंग तीन-टीन के यह पन गए अब हमें क्या करना है इंदी तीन-टीन के पेयर का जो भी इस बैयंकर डेसी निकालेगे तो कैसे निकालते हैं इसके पहले वाले धीडिओ मैंने बताया था बारेंगोट जो प्रॉस dislochet ये था वहीं वाला प्रॉसस हे इसके बाउट करना है क्या करना है जीरो इंट्वी पावर जीरो तो यहां से लेकिए, 0 into 2 की पावर 0, 1 into 2 की पावर 1, 0 into 2 की पावर 2, उसी प्रोसस से हमने इसका binary का decimal निकाल लिए 2 आ गया, फिर इस 100 का निकालेंगे वैसे यह से पहले वाले question में किया था, तो इसका 4 आ गया, फिर इस वाले का निकालेंगे 010 का, तो इसका 2 आ गया, इनको line से लिख दिया, 2, 4, 2, तो यह आ गया है आपका octal, तो binary से octal कैसे करते हैं, अगर आपको एक बार आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसे questions जल्दी solve करने हैं, तो उसके लिए यह लंबा process ना करके, आप कम से कम, एक से लेकर 15, 1 से लेकर 16 तक जो decimal number होते हैं, उनका binary क क्या होता है, वो याद कर लीजे, समझ लीजे, एक मैं आपको इसके बाद एक वीडियो बताऊंगी, छोटा सा वीडियो जिसमें, कैसे आप easily याद कर सकते हैं, 0 से लेकर 15 तक के नंबर का binary क्या होता है, अगर आपको याद हो जाएगा ना तो फिर आपको यह सब बार बार निकालने के जुरत नहीं पड़ेगी, कनवर्जन करने में, आपको एक से याद्धान रहा कि जहां आईजी था, वो एक टेबल होती है, अगर आपको टेबल पता है, तो इस टेबल से बहुत जल्दी आता जाता है, नहीं तो फिर एक दो बार उस टेबल को देखिए, समझ म से इस टेबल हूए जाता है, नहीं तो बार इन्री से अक्तल, फार अपके है बाहिनी से थाता है, दाने जोल्दार चार चार के जोड़े बनाए क kidding के लिए, बाह्म टेबल देगे, एक जाया जाए बमर है पूरे इसका हमें हstag संगलना है, ओने दाने के लिए बना लिए? अब 4,000 के pair of pair हम वही काम करेंगे इसका binary निकालेंगे सौई इसका decimal निकालेंगे इसका decimal निकालेंगे जो होगा वही हमें लिक देना है देखे कैसे किया है हमने पहले 4,000 के pair बना लिया फिस 0010 का हमेn decimal निकालना है 0 x 2 x 0 1 x 2 x 1 0 x 2 x 2 x 10 x a 2 आ गया और इसका क्या आ गया निकाला हमने इसी तरीके से 10 आ गया मगर एक बात आपको याद है कि हैक्षाडिसिबल में कभी 10 को 10 लिखते हैं 10 को A लिखते हैं तो बस हमने क्या किया 2 इसकी जगे पर लिख दिया और इसकी जगे 10 लिखना था तो इसकी जगे decimal से binary की और अगर आपको आती है कि वो simple है आती है तो बहुत अच्छी बात है नहीं आती है तो आप कमेंट करें मैं आपको वो भी समझा दोगी और कोई भी doubt है तो प्लीज कमेंट करें thanks for watching my video